ओवैसी ने कहा है कि ये रिपोर्ट अनुमान पर आधारित है और वैज्ञानिक अध्ययन का मजाक उड़ाती है। Vishnu Shankar Jain जी, आप भी वकील हैं और ओवैसी साहब भी बैरिस्टर हैं।
नहीं, फ़र्क इतना है कि मैं वकील हूँ तो मैं कोर्ट ऑफ लॉ में प्रैक्टिस करता हूँ। आप मुझे देखते होंगे कोर्ट में जाते हुए, बहस करते हुए, वकालत करते हुए। क्या आपने ओवैसी साहब को देखा है कि वो कोर्ट में आके किसी मामले में बहस करते हैं या कोई अपना पक्ष रखते हैं, या इस केस में उन्होंने कोई बहस की हो या नब्बे दिन के सर्वे में उन्होंने पार्टिसिपेट किया हो? तो वो ऐसा बयान दे सकते हैं, पर वो उनका जो बयान है एज अ पॉलिटिशियन है, एज अ लॉयर नहीं है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो ओवैसी साहब का बयान है वो तथ्यों के अलग है। इस केस के जो फैक्ट्स हैं वो क्लिंचिंग हैं। क्लियर कट चौंतीस वहाँ पे इंस्क्रिप्शन मिले हैं। एक इंस्क्रिप्शन में महामुक्ति मंडप लिखा हुआ है जो हिंदू मंदिर में इंगित करता है। हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ मिली हैं। वेस्टर्न वॉल चीक चीके कैरी हिंदू मंदिर का भग्नावशेष है। जो पिलर्स मिले हैं वो हिंदू मंदिर के खंभे हैं। मजलिस आलमगिरी मिला है, स्टोन इंस्क्रिप्शन मिला है और साथ ही साथ ये स्पष्ट रूप से मेंशन किया है ASI ने कि यहाँ पे सत्रहवीं शताब्दी में एक हिंदू मंदिर को तोड़ा गया है। तो अगर ये सारी बातें ASI कह रहा है और स्ट्रॉन्ग साइंटिफिक बेसिस पे कह रहा है, तो उसका अगर आप उसको नहीं बिलीव करते हैं तो ये उनकी मर्जी है, पर हम तो कोर्ट ऑफ लॉ में हैं और मुझे लगता है अपनी बात कोर्ट के सामने हम रखेंगे।
उन्होंने कहा कि ये अगर कोई ढंग का इतिहासकार हो, एकेडमिक हो, तो उसके सामने ये रिपोर्ट टिकेगी नहीं।
देखिए, अब मैं वही कह रहा हूँ कि वो कुछ भी कह सकते हैं, पर ASI जो है वो अगर कोई ASI के बारे में पढ़ेगा तो अयोध्या केस में, राम मंदिर केस में 2020 वन एससीसी पेज वन में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा है कि ASI एक खुद में साइंस है जो हिस्ट्री, वस्तु स्थिति, ज्योग्राफी हर एक चीज़ में डील करती है और ये साइंटिफिक एविडेंस का एक शेप माना जाता है। तो अगर उनको सिर्फ इरफान हबीब और अलग-अलग इतिहासकार जो उनके पक्ष की बातें कहें और ये बताएं कि हाँ मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई जा सकती है, अगर उन इतिहासकारों पर उनको यकीन है तो ये उनकी अपनी पर्सनल ओपिनियन हो सकती है। पर अगर लॉ के परिप्रेक्ष्य में बात करें और लीगल पहलू से, से बात करें तो मुझे लगता है लीगल पहलू पे बात नहीं टिकेगी।
ASI हिंदुत्व के अधीन है, ये भी आरोप।
देखिए, अब मैं वही बता रहा हूँ, कोई आदमी कुछ भी आरोप लगा सकता है, आरोप लगाना तो हर आदमी का अपना उनका अधिकार है, पर ASI एक एक्सपर्ट बॉडी है जो archaeological survey of India act 1958 के तहत काम कर रही है और सुप्रीम कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने, तीनों कोर्टों ने 21 जुलाई 2023 को, 3 अगस्त 2023 को, 4 अगस्त 2023 को ASI को एक काम सौंपा करने के लिए। तो अगर तीनों कोर्ट्स ASI को काम सौंप रही हैं ये काम करने के लिए और आप ASI की विजडम पे आप उंगली उठा रहे हैं, ASI की प्रश्न, ASI की विश्वसनीयता, मतलब उनकी आप क्रेडिबिलिटी पे प्रश्न चिन्ह उठा रहे हैं, तो ये ऑब्जेक्शन तो अंजुमन ने भी नहीं किया ड्यूरिंग आर्ग्यूमेंट कि ASI इसमें नहीं बैठना चाहिए क्योंकि ASI क्रेडिबल नहीं है या कोई और एजेंसी को बुला लिया जाए। तो ये सारी बातें ओपिनियन आने के बाद हो रही है। और मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि ओवैसी साहब एक पॉलिटिशियन है, वो इस केस में ना पार्टी हैं, ना इस केस में वो कभी उन्होंने वकालत की है, ना कभी यहाँ पे आए हैं, ना नब्बे दिन के सर्वे में रहे हैं। तो वो एक पॉलिटिशियन के तहत बात कर सकते हैं, पर जो लीगल पहलू हैं जिनको तीनों कोर्टों ने कहा है उसके तहत तो उन्होंने बात नहीं कही।
राजनीति आगे बढ़ रही है और Gyanvapi मामले पे आप लोग हिंदू पक्ष किधर जाएंगे?
देखिए, हम लोग तो कोई पॉलिटिकल व्यक्ति है नहीं, हम लोग तो एक लॉयर हैं और जो कोर्ट में लीगल माध्यम से अपना काम कर रहे हैं। तो राजनीति के बारे में तो मैं कुछ नहीं बता सकता हूं, पर हम लोग अपना काम लीगली कर रहे हैं और कोर्ट के माध्यम से लीगली अपने फैक्ट फिगर और अपनी रिसर्च के आधार पर करते रहेंगे।
अगला कदम Gyanvapi में क्या होगा वजू खाने को लेकर?
अगला कदम हमारा यही है कि वजू खाने की हम लोग मांग करेंगे कि उसकी ASI जांच हो और जो सुप्रीम कोर्ट ने उसमें 19 मई को स्टे लगाया था वो स्टे वेकेट किया जाए।
Vishnu Shankar Jain ओवैसी के बयान को राजनीतिक बयान मान रहे हैं, कानूनी प्रक्रिया से उसका कोई लेना देना नहीं है। कैमरामैन हरिओम के साथ वीरेश पांडे, वाराणसी।